अब मिलेगी सभी को सरकारी जॉब। विजिट कीजिए अभी रोजगार की खोज डॉट कॉम। देश के सभी सरकारी विभागों की वैकेंसी की जानकारी अब सबसे पहले पाएं रोजगार की खोज डॉट कॉम पर। विजिट करें अभी डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट रोजगार की खोज डॉट कॉम।
जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आप सभी के लिए एसएसएफ यानी कि गृह मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा सेक्रेटरी सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन से आप सभी के लिए न्यू दिल्ली से नई भर्ती जारी कर दी गई है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस भर्ती की शॉर्ट में क्वालिफिकेशन के बारे में, साथ ही मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आप सभी इस भर्ती का Offline form कैसे फिलअप कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म 21 सितंबर 2024 से शुरू हो चुके हैं और आप सभी इस भर्ती के लिए 19 नवंबर 2024 तक आवेदन कर पाएंगे। साथ ही फ्रेंड्स, आप सभी यहाँ पर किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, सभी कैटेगरी की यहाँ पर जीरो रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। आप सभी यहाँ पर 18 से लेकर 25 साल तक आवेदन कर पाएंगे और आप सभी की जो एज की काउंटिंग होगी 19 नवंबर 2024 से आप सभी की यहाँ पर एज की काउंटिंग रहने वाली है। फ्रेंड्स, आपके यहाँ पर स्टाफ का ड्राइवर की आपकी टोटल आपके यहाँ पर 13 पोस्ट रहने वाली हैं। यदि बात करेंगे आपकी कैटेगरी वाइज वैकेंसी की डिटेल को लेकर तो फ्रेंड्स यहाँ पर जनरल कैटेगरी की 8 पोस्ट हैं, ओबीसी की 3 है, एससी की 1 पोस्ट और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की यहाँ पर 1 पोस्ट रहने वाली है। यहाँ पर फ्रेंड्स यदि आपने 10वीं पास कर ली है प्लस आपके पास लाइट, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, लाइट हो या हैवी हो, आप सभी आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको लिंक वीडियो के कमेंट और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है, या आप सिंपली गूगल पर जाकर सर्च कर सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट रोजगार की खोज डॉट कॉम और यहाँ पर आकर आप सभी एसएसएफ वाली जैसे भर्ती पर क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने जो है भर्ती है इसके बारे में डिटेल जानकारी आ जाएगी। इसके बाद यदि आपका कोई डाउट रहता है तो आपको यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है। नोटिफिकेशन जब तक आप वीडियो देख रहे होंगे जब तक अपलोड कर दिया गया होगा। साथ ही फ्रेंड्स, यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप Offline form पीडीएफ के जस्ट सामने डाउनलोड पर क्लिक करके इस भर्ती का Offline form पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। अभी मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आपको पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद अपने फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा। फ्रेंड, जैसे आप सभी इस भर्ती का Offline form पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं तो आप सभी को कुछ इस प्रकार का पीडीएफ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले पेज में आपको इस भर्ती से रिलेटेड डिटेल जानकारी देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ से अपनी जानकारी चेकआउट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है। आप सभी को क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को इस फॉर्म का आप सभी को सी सी एस सी केंद्र जाकर यानी किसी भी जनसेवा केंद्र जाकर आपको इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है और प्रिंट आउट निकलवाने के बाद आपको अपने हैंड रिटन के माध्यम से इस फॉर्म को फिलअप करना होगा।
सबसे पहले फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर एक कलर पासपोर्ट साइज फोटो चिपका देना है और कलर पासपोर्ट साइज फोटो चिपकाने के बाद आप सभी को उसको सेल्फ अटेस्टेड कर देना होगा, यानी कि आप सभी को फोटो के ऊपर अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स जो आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर और ये टाइटल, ये फ्रेंड्स मैंने आपके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिए हैं, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस भर्ती का एडवर्टाइजमेंट नंबर और टाइटल में फ्रेंड्स मैं आप सभी को बताना चाहूँगा आपको लिखना क्या है। आपको यहाँ पर लिखना होगा जिस भी पोस्ट के लिए आप यहाँ पर आवेदन कर रहे हैं, आपको यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो भी आपको जानकारी देनी है वो आपको कैपिटल लेटर में देनी होगी, स्मॉल लेटर का यूज नहीं करना है। आपको यहाँ पर लिख देना होगा कांस्टेबल ड्राइवर। इसके बाद आपका नाम क्या है, आप सभी अपना नाम लिखेंगे। एडवर्टाइजमेंट नंबर मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है, आप वहां से एडवर्टाइजमेंट नंबर को चेकआउट कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने पर फादर नेम लिखना होगा, जो भी आपका फादर नेम है आप सभी अपने यहाँ पर फादर नेम लिखेंगे। इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, सबसे पहले आप सभी को दिन में, इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर मंथ में, और इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर ईयर में आप सभी को अपनी डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद जिस भी कैटेगरी से आप सभी अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस कैटेगरी के जस्ट सामने आपको राइट टिक का चिन्ह यहाँ पर लगा देना है। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर रेजिडेंशियल एड्रेस के बारे में जानकारी देनी होगी। देखिए इससे नीचे आपसे पूछा हुआ है आठ नंबर ऑप्शन में परमानेंट एड्रेस। मैं आपको दोनों एड्रेस में आपको डिफरेंस बताना चाहूँगा। देखिए फ्रेंड्स आपका रेजिडेंशियल एड्रेस वो एड्रेस है जहाँ पर आप, आप प्रेजेंट टाइम में आप रह रहे हो, और परमानेंट एड्रेस वो एड्रेस है जो आपके डॉक्यूमेंट में एड्रेस है, जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है, वो आपका परमानेंट एड्रेस कहलाता है। यदि फ्रेंड जो आपका परमानेंट एड्रेस है, जो आपके आधार कार्ड में है, डोमिसाइल में है, आपका जो आपका जो वहाँ पर एड्रेस लिखा हुआ है, यदि आप उसी एड्रेस पर अपना आप अपना एडमिट कार्ड मंगाना चाहते हैं तो आप सभी दोनों जगह सेम एड्रेस को फिलअप करेंगे। यदि आप कहीं अलग जगह मंगाना चाहते हैं, वहाँ पर जो आपका परमानेंट एड्रेस है वहाँ पर नहीं मंगाना चाहते हैं तो आप उस एड्रेस को रेजिडेंट रेजिडेंशियल एड्रेस में डाल देंगे। जहाँ जो भी आप रेजिडेंशियल एड्रेस डालेंगे वहीं पर आपका एडमिट कार्ड आने वाला है। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको अपने गांव या सिटी का नाम आपको लिखना है। इसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, आप सभी अपने पोस्ट ऑफिस के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट क्या है, आप सभी अपने यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर आप सभी यदि आप इसके बाद आप सभी का जो भी स्टेट है, आप सभी किस स्टेट के निवासी हैं उस स्टेट को मेंशन करेंगे। इसके बाद आप सभी अपने यहाँ पर एरिया का पिन कोड लिख देंगे। यदि फ्रेंड्स आपके परमानेंट एड्रेस और आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम है, जैसा कि मैंने आपको बताया क्या क्या दोनों में डिफरेंस है, यदि आपके दोनों सेम है तो आप सभी क्या करेंगे, आप सभी दोनों जगह यहाँ पर जो आपने ऊपर एड्रेस फिलअप किया है उसी एड्रेस को आप सभी यहाँ पर नीचे भी फिलअप कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर एक टेन डिजिट का मोबाइल नंबर लिखना है। इसके बाद आपको अपनी active and valid email ID आप सभी को अपने यहाँ पर लिखनी होगी, क्योंकि जो भी आपकी जानकारी आएगी वो आपके मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी पर आने वाली है। इसके बाद आपका धर्म क्या है, आप सभी अपने धर्म के बारे में जानकारी देंगे। यदि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं या एक्स सर्विसमैन है तो उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दे देंगे, वरना आप सभी इसको खाली छोड़ेंगे। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन मार्क में आपके शरीर पर कोई भी तिल है, मोल है, यदि आपके शरीर पर कोई भी कट मार्क है, आपके शरीर पर कोई भी तिल या मोल है तो उसके बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी देंगे। जैसे आपके शरीर पर कोई भी कहीं भी कट मार्क है, ये आप यहाँ पर उसके बारे में जानकारी दे देंगे। जैसे यहाँ पर यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल के रूप में बताना चाहूँगा, यदि आपके राइट हैंड पर कोई मोल है तो आप यहाँ पर लिख देंगे ये मोल ऑन राइट हैंड। इसी प्रकार आप शरीर पर कोई कट मार्क है तो एक कट मार्क ऑन जहाँ पर भी आपका है, राइट हैंड लेफ्ट हैंड, पैर में है, कहाँ पर है, गर्दन पर है, जो भी है वो उसके बारे में जानकारी दे देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर आपको सीरियल नंबर एक लिखना है। इसके बाद आपका name of exam, name of exam में आपको लिखना है टेंथ। इसके बाद आप सभी को ईयर ऑफ पासिंग, जिस भी ईयर में आपने पास किया टेंथ क्लास। इसके बाद आपने किस बोर्ड या किस यूनिवर्सिटी से पास आउट किया, उस बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम। इसके बाद आपकी डिवीजन क्या है, आप सभी अपने यहाँ पर डिवीजन के बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी दे देंगे। जो भी आपकी डिवीजन है आप सभी अपने यहाँ पर डिवीजन फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आपकी डिवीजन बनी है उसके बारे में जानकारी देंगे। टेंथ में आपको सभी सब्जेक्ट पढ़नी होती है तो आप यहाँ पर ऑल लिख देंगे। इसके बाद जो भी आपकी परसेंटेज है आप सभी अपने यहाँ पर परसेंटेज के बारे में जानकारी दे देंगे। इसके बाद यदि आपके पास कोई एक्सपीरियंस वगैरह है, जिस पोस्ट से आप आवेदन करें उस पोस्ट से रिलेटेड कोई भी आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट अटेस्टेड में आपको यहाँ पर सबसे लिखना है, सबसे पहले लिखना है एजुकेशन क्वाली क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, आपको यहाँ पर इतना आपको लिख देना है। देखिए मैं आपको समझाना चाहूँगा, यहाँ पर इस प्रकार टाइम लग जाएगा। आप सेकंड यहाँ पर लिखेंगे फ्रेंड्स अपना आधार कार्ड। इसके बाद आप यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं, अदर किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, यदि आप जनरल कैटेगरी से अप्लाई करें तो आपके लिए कास्ट सर्टिफिकेट कोई कंपलसरी नहीं है। यदि आप अदर किसी कैटेगरी से अप्लाई करें तो कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद आप सभी को यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, इसके बाद आप सभी को यहाँ पर लिखना है आपको driving licence, D R I V I N G L I C N C E, यहाँ पर आप ड्राइविंग लाइसेंस लिखेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर यदि आपके पास और भी कोई डॉक्यूमेंट है तो आप सभी उसके बारे में यहाँ पर जो आप अपने फॉर्म के साथ में भेजना चाहते हैं, आपको पास एक्सपीरियंस है, स्पोर्ट कोटा का सर्टिफिकेट है, एनसीसी है, आपके पास कोई भी अदर डॉक्यूमेंट है तो उसका आप सभी यहाँ पर नाम लिख देंगे। यहाँ पर यही आपकी कंपलसरी डॉक्यूमेंट है, शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र जो आपकी जन्मतिथि के रूप में वर्क करेगा। इसके बाद जाति प्रमाण पत्र, एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, और आपको एक लिफाफा भेजना है वो मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। इसके बाद आज की डेट डालेंगे, अपने पहले इसको डालेंगे, आपके गाँव या सिटी का नाम, इसके बाद अपने सिग्नेचर कर देंगे।
इसके बाद आप सभी को बुक सेलर यानी पुस्तक भंडार के पास जाना और वहां से आपको दो लिफाफे लेके आने, एक तीन रुपये वाला, एक चार रुपये वाला। नहीं आपको एक तीन रुपये वाला छोटा मिल जाएगा, चार रुपये वाला आपको बड़ा मिल जाएगा। अभी मैं आपको बताना चाहूँगा उन लिफाफों को आपको कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप एग्जाम्पल के रूप में समझेंगे। मान के चलिए ये आपका रहने वाला है छोटा वाला लिफाफा जो आप तीन रुपये का लेके आए हो, ठीक है। आपको क्या करना है, इस लिफाफे पर आपको मिड में आपको यहाँ पर लिखना है टू लिखना है, कॉमा लगाना है और यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना नाम, फादर नेम, आपको अपना कंप्लीट रेजिडेंशियल एड्रेस, जो आपने रेजिडेंशियल एड्रेस डाला उसी एड्रेस को सेम यहाँ पर विद पिन कोड के साथ में लिख देंगे। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर टेन डिजिट का आपको मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, जो आपका लिफाफा है इस आपको लिफाफे पर आप सभी यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट लगा देंगे। यहाँ पर यहाँ पर आप चिपका देंगे, जो आपका स्पेस बचेगा इस लिफाफे में। देखिए जो आपका डाक टिकट है वो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर कंपलसरी रहने वाला है, आपको डाक टिकट लगाना ही लगाना है। आपको यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट चिपका देना है, आपको अपना टू लिखना है, कॉमा लगाना है, यहाँ पर आपको अपना complete address with pin code के साथ में यहाँ पर मोबाइल नंबर और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अपना दस रुपये का डाक टिकट चिपका देना है। जो जो आपको डाक टिकट मिलेगा वो आप जब अपना फॉर्म भेजने जाएंगे तो आपको पोस्ट ऑफिस में आपको मिल जाएगा। यदि आपको पाँच, आपको दस का मिलता है दस का लगाना है, पाँच पाँच वाले मिलते हैं दो लगा देने। यदि आपको पंद्रह बीस रुपये का मिलता है तो पंद्रह बीस रुपये का भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। डाक टिकट की कोई फिक्स नहीं है, बट आपको यहाँ पर दस रुपये के मिनिमम यहाँ पर लगाने होंगे। इसके बाद जो आपका बड़ा वाला लिफाफा रहेगा, जो फ्रेंड्स आपका मुख्य लिफाफा रहेगा, जो आपका यहाँ पर चार रुपये का आपको मिलने वाला है। देखिए फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पर लिफाफा है आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको उस पर लिखना होगा। आपको देखिए यहाँ पर मान के चलिए फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर डेमो के रूप में समझाना चाहूँगा। ये आपका रहने वाला है फ्रेंड्स लिफाफा, ठीक है। आप इसको समझते हुए चलना। यहाँ पर आपका मान के चलिए ये आपका लिफाफा रहने वाला है। आपको लिफाफे के सबसे ऊपर टॉप में क्या लिखना है, आपको यहाँ पर लिखना होगा application for the post of post of constable driver in SSF, ठीक है। इसके बाद आपको इसके बाद लिखना है कैटेगरी। इसके बाद आप जिस भी कैटेगरी से अपना फॉर्म अप्लाई करें, जनरल, ओबीसी, डब्ल्यूएस, इस प्रकार अपना application for the post of constable driver in SSF और कैटेगरी आपको अपने यहाँ पर लिख देनी है। साइड में आपको फॉर्म लिखना है, कॉमा लगाना है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अपना एड्रेस, कंप्लीट एड्रेस आपको अपना विद पिन कोड के साथ में लिखना है। इसके बाद मोबाइल नंबर भी यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद दूसरी साइड में आप टू लिखेंगे, कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर जो आपका सेंडिंग एड्रेस है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए आपका सेंडिंग एड्रेस है office of section officers, secretary security force, secretary security organisation, ministry of home affairs, NDCC second building, third floor, Jai Singh road, new Delhi with pin code के साथ में आपको यहाँ पर दिया गया है। इस पिन कोड को आप सभी यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट को इसके अंदर रखेंगे, अपने आधार कार्ड, पैन, आधार कार्ड और जो आपको मैंने डॉक्यूमेंट बताए, जो आपने यहाँ पर डॉक्यूमेंट लिखे, सभी डॉक्यूमेंट पर अपने सिग्नेचर करेंगे नीचे की तरफ और अपने इसके अंदर रख देंगे। दो पासपोर्ट साइज फोटो इसके अलावा इसके अंदर आप सभी डाल देंगे। अभी इसके बाद आपको क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद आप सभी ने जो भी आपका एक फॉर्म है, इस फॉर्म की एक फ़ोटो खींचेंगे, सभी डॉक्यूमेंट के एक फ़ोटो खींचेंगे और फ़ोटो खींचने के बाद सभी के एक पीडीएफ बना लेंगे। सभी के एक पीडीएफ बनाएंगे और पीडीएफ बनाने के बाद आपको यहाँ पर जो आपको यहाँ पर एक ईमेल आईडी दिख रही होगी, U S S triple S O, यहाँ पर आपका डैश है, इसके बाद M H A at the rate M H A dot G O V dot in, इस पर आपको अपनी पी डी एफ को आपको भेज देना है। इसके बाद पी डी एफ को भेज देंगे। पी डी एफ को भेजने के बाद आप सभी को इस फॉर्म को स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से डाक डाक द्वारा भेज देना होगा। आप अपने पोस्ट ऑफिस में जाएंगे और इसको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर देंगे। आपका सक्सेसफुली फॉर्म फिलअप हो जाएगा। इसके बाद जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आएगा तो आपको फ्रेंड चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। इसके बाद आप सभी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाएं, लिंक आपको वीडियो का कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से भी फ्रेंड्स आप सभी को इस भर्ती के बारे में जैसी कोई अपडेट आएगी तो वहाँ पर भी आपको अपडेट मिल जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ किसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। साथ ही फ्रेंड्स उससे पहले मैं आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर भी बताना देना चाहूँगा। जो आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर रहने वाला है वो आपका जीरो सात बटे दो हज़ार चौबीस आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर रहने वाला है। आप यहाँ पर फ्रेंड्स लिख देंगे जीरो सात बटे दो हज़ार चौबीस। इसके अलावा आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दूंगा।